किसानों ने खोला मोर्चा। बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है, जहां काला दिवस मनाएंगे किसान। कहा, पंजाब सरकार भी केंद्र सरकार से मिली है, लंगर ले जाने से रोक रही है। किसान नेता सरवण सिंह पंधेर व जगजीत सिंह डल्लेवाल ने कहा है कि खनौरी बॉर्डर पर सिर में गोली लगने से गान जान गंवाने वाले नौजवान शुभकरण सिंह को पंजाब सरकार शहीद का दर्जा और पीड़ित परिवार को बनता मान सम्मान दे। साथ ही पंजाब की हद में संत, शांतमयी ढंग से आंदोलन कर रहे किसानों पर गोले व गोली दागने के आरोप में हरियाणा के डीजीपी और संबंधित जिले के एसएसपी के खिलाफ मान सरकार जल्द केस दर्ज करे। दोनों किसान नेता बुधवार को पटियाला के सरकारी राज, राजिंद्रा हॉस्पिटल में मीडिया से बातचीत कर रहे थे और पंधेर व डल्लेवाल ने कहा है कि हरियाणा पुलिस ने पंजाब की सीमा के अंदर किसानों को रोकने के लिए बैरिकेडिंग की और तब तक उन्हें हटाया नहीं गया क्योंकि ये चीज़ें उन्होंने कही हैं। तो सीधे तौर पर उन्होंने कहा है कि पंजाब सरकार भी केंद्र सरकार से मिली हुई है। इतना ही नहीं, अब सबसे बड़ी जो रिपोर्ट निकल के आई है दोस्तों यही है कि अब संयुक्त किसान मोर्चा जो है वो कल आज यानी देश भर में ब्लैक डे मनाएगा। किसान जो है वो 26 February को ट्रैक्टर मार्च निकालेंगे। चौदह मार्च को रामलीला मैदान में प्रदर्शन का रूपरेखा बन चुकी है। किसान आंदोलन के दसवें दिन शंभू बॉर्डर और खनौरी बॉर्डर पर माहौल शांत रहा, लेकिन 21 February को खनौरी बॉर्डर पर युवा किसान शुभकर्ण की मौत के बाद माहौल बिगड़ गया। और यही कारण है कि अब 23 February यानी आज जो है वो बड़ा फैसला लिया गया है कि आज जो है वो फिलहाल संयुक्त किसान मोर्चा आज देश भर में ब्लैक डे मनाएगा और 26 February को ट्रैक्टर मार्च निकालने का आह्वान कर दिया है। एक और खबर, गाजा में भयावह हालात, भयावह 24 घंटे में 118 फिलिस्तीनियों को मार दिया, फिर कुल मृतकों की संख्या लगभग तीस हजार। israil और हमास के बीच भीषण जंग जारी और जंग में हर दिन दर्जनों फलस्तीनी मारे जा रहे हैं। हमास द्वारा संचालित स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि israil हमास संघर्ष जारी रहने के कारण गाजा पट्टी में फलस्तीनियों की मौत का आंकड़ा बढ़कर उनतीस हजार हो गया है, जबकि उनहत्तर हजार अन्य घायल हो गए हैं। मंत्रालय ने बुधवार को बताया है कि पिछले 24 घंटे के दौरान इजरायली सेना ने तटीय इलाके में 118 फलस्तीनियों को मार डाला और एक अन्य घायल कर दिया है। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार इनमें कहा गया है कि भारी बमबारी और नागरिक सुरक्षा और एम्बुलेंस कर्मचारियों की कमी के बीच कई मृतक अभी भी मलबे में दबे हुए हैं। सात अक्टूबर 2023 को दक्षिणी israil में हमास के हमले का जवाब देने के लिए israil गजा पट्टी में हमास के खिलाफ बड़े पैमाने पर सैन्य आक्रमण कर रहा है। एक और अपडेट निकल के आई है, बड़ी खबर दोस्तों, आखिरकार आ, हमने आपको बताया। और इस बीच अगली खबर, जहां Rahul gandhi ने एक के बाद एक ताबड़तोड़ अटैक किया है। Rahul gandhi ने कहा, देश के विकास के लिए जातीय गणना क्रांतिकारी कदम, सरकार बनने पर जो है वो आर्थिक जनगणना भी कराएंगे। जी हां, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul gandhi bharat jodo न्याय यात्रा उनतालीसवें दिन बुधवार को यूपी के उन्नाव और कानपुर पहुंची थी और इस दौरान उन्होंने एक के बाद एक ताबड़तोड़ बड़ा हमला किया और कहा कि हम जातीय जनगणना कराएंगे। 2024 के लोकसभा चुनाव में अगर हमारी सरकार बनी तो हम कराएंगे। इतना ही नहीं, Rahul gandhi ने कहा है कि लोगों की आवाज़ दबाकर लोकतंत्र की हत्या कर रही है मोदी सरकार, जनता करारा जवाब देने के लिए तैयार है। Rahul gandhi ने किसानों के विरोध प्रदर्शन से जुड़े खाते और पोस्ट ब्लॉक करने के सरकार के आदेश से सोशल मीडिया मंचक्स के असहमति जताने के बाद गुरुवार को कांग्रेस नेता Rahul gandhi ने मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि जनता जानती है कि बीजेपी सरकार ने लोकतंत्र की हत्या की, लेकिन जनता इसका जवाब देगी। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul gandhi ने एक्स में पोस्ट में रिपोस्ट करते हुए कहा कि किसान एमएसपी की मांग मारे तो उन्हें गोली मार दो। ये है मदर ऑफ़ डेमोक्रेसी, यानी लोकतंत्र की जननी। जवान नियुक्ति मांगे तो उनकी बातें सुनने से इनकार कर दो। क्या यही है लोकतंत्र की जननी? लोकतंत्र की हत्या कर रही है मोदी सरकार। जनता इन्हें 24 में करारा जवाब देगी। एक और अपडेट निकल के आई है। तानाशाह द्वारा मेरे मकान में डलवाए जा रहे छापे। मैं किसान का बेटा, घबराने वाला नहीं, सत्यपाल मलिक ने बोला बड़ा हमला। दोस्तों, सत्यपाल मलिक का बड़ा बयान निकल के आया है। उन्होंने कहा है कि पिछले तीन से चार दिनों से मैं बीमार हूँ और अस्पताल में भर्ती हूँ, जिसके बावजूद मेरे मकान में तानाशाह द्वारा सरकारी एजेंसियों से छापे डलवाए जा रहे हैं। मेरे ड्राइवर, मेरे सहायक के ऊपर भी छापे मारकर उनको बेवजह परेशान किया जा रहा है। मैं किसान का बेटा हूँ, इन छापों से घबराऊँगा नहीं। मैं किसी भी कीमत पर झुकने वाला नहीं हूँ। सीबीआई की छापेमारी पर उन्होंने सीधे तौर पर प्रतिक्रिया दी है। कहा कि मैं किसानों के साथ हूँ और किसानों के साथ रहूँगा। सत्यपाल मलिक के ऐलान कर दिया है। एक और खबर निकल के मोदी सरकार के आदेश से एलन मस्क की कंपनी एक्स नाराज़। कहा, खातों को ब्लॉक तो कर रहे हैं, लेकिन इससे सहमत नहीं हम। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर विपक्षी दलों के नेताओं समेत किसानों के मुद्दों समेत अन्य आलोचकों के अकाउंट ब्लॉक कराने के लिए सुर्खियों में रहने वाली केंद्र की मोदी सरकार एक बार फिर से इस मुद्दे पर सुर्खियों में है। दरअसल केंद्र सरकार ने एक्स के कुछ अकाउंट ब्लॉक करने के आदेश दिए थे। एक्स ने सरकार के इस आदेश को मंजूर तो कर लिया, लेकिन इसके साथ ही असहमति भी ज़ाहिर कर दी है। एक्स ने कहा है कि भारत सरकार के आदेश के मुताबिक कुछ एक्स खाते ब्लॉक तो कर रहे हैं, लेकिन इस पे हम असहमत हैं पूरी तरीके से। लोगों की अभिव्यक्ति की आज़ादी मिलनी चाहिए। तो सीधे तौर पर ट्विटर यानी एक्स ने ये चीज़ें कहते हुए नाराज़गी भी ज़ाहिर की, जिसे विपक्ष ने मुद्दा बनाया और Rahul gandhi ने इसे लोकतंत्र की हत्या करार दिया है। एक और अपडेट निकल के bharat jodo यात्रा को लेकर राजस्थान कांग्रेस की तैयारी कार्यकर्ताओं से संवाद करने निकले कई दिग्गज नेता। जी हाँ दोस्तों, दरअसल bharat jodo न्याय यात्रा अगले कुछ दिनों में राजस्थान में प्रवेश करने वाली है। यात्रा को लेकर राजस्थान कांग्रेस ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। पार्टी के दिग्गज नेता कार्यकर्ताओं से मिलने मैदान में निकल चुके हैं। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव और प्रवक्ता स्वर्णिम चतुर्वेदी ने गुरुवार को कहा है कि राजस्थान में कांग्रेस के दिग्गज नेताओं ने पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करने, bharat jodo न्याय यात्रा और आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करने के लिए दो दिवसीय दौरा शुरू कर दिया है। राजस्थान पीसीसी अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने पूरी तैयारी का जायजा लिया और कहा है कि ज़बरदस्त तरीके से Rahul gandhi की यात्रा निकलेगी। एक और अपडेट, दिल्ली आबकारी नीति घोटाला, ईडी ने केजरीवाल को सातवां समन किया जारी 26 फरवरी को पेश होने के लिए कहा। प्रवर्तन निदेशालय ने कथित आबकारी नीति घोटाले के संबंध में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को उनके समक्ष पेश होने के लिए सातवां समन जारी कर दिया। जानकारी के मुताबिक केजरीवाल को 26 फरवरी को वित्तीय जाँच एजेंसी के सामने पेश होने के लिए कहा गया। इससे पहले सोमवार को केजरीवाल कथित आबकारी नीति घोटाले के सिलसिले में ईडी के छठे समन पर उपस्थित नहीं हुए थे। तो ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं और कहा गया है कि फ़िलहाल ईडी ने इस मामले को खुद अदालत में लाने की पहल की है और लगातार समन जारी है। अगली एक और अपडेट निकल के आई है दोस्तों, अगली खबर जहाँ एमबीए में सीट बंटवारे की बातचीत अंतिम चरण में प्रकाश आंबेडकर की पार्टी भी साथ लड़ेगी चुनाव। कांग्रेस के महाराष्ट्र प्रभारी रमेश चेन्निथला ने बृहस्पतिवार को कहा है कि राज्य में महाविकास अघाड़ी के घटकों के बीच सीट बंटवारे पर बातचीत अंतिम चरण में है और इस महीने के अंत तक आखिरी निर्णय की घोषणा कर दी जाएगी। उन्होंने कहा है कि फ़िलहाल लोकसभा चुनाव के लिए सीट बंटवारे को लेकर गठबंधन में कोई मतभेद नहीं है। उन्होंने कहा है गठबंधन की एक बैठक सत्ताईस और अट्ठाईस फरवरी को होगी, जिसमें महाविकास अघाड़ी के आगे की रणनीति लगभग पूरी तय कर दी जाएगी। तो ये एक बड़ी अपडेट निकल के आई है। एक और अपडेट, सबसे बड़ी खबर, मैती समुदाय से जुड़े जिस आदेश पर मणिपुर में भड़की थी हिंसा, हाईकोर्ट ने अब उसे हटाया। जी हाँ, बहुत बड़ी अपडेट, जहाँ मणिपुर हाईकोर्ट ने मैती समुदाय को अनुसूचित जनजाति एसटी में शामिल करने के 2023 के अपने आदेश में संशोधन कर दिया। हाईकोर्ट का कहना है कि इस फैसले से राज्य में जातीय अशांति बढ़ सकती है। अब तक राज्य में भड़की जातीय हिंसा में 200 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद राज्य में काफ़ी विरोध हुआ था। इसके बाद अदालत ने पुनर्विचार याचिका दायर की थी। हाईकोर्ट में दायर पुनर्विचार याचिका में कहा गया कि अदालत को अपने आदेश के पैराग्राफ सत्रह तीन में संशोधन करना चाहिए। इसी पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने अपने ही फैसले में संशोधन किया है। मणिपुर हाईकोर्ट मणिपुर हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया है कि वो मैतई समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने पर विचार करें। आपको बता दें, पिछले साल 27 मार्च को हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया था कि वो मैतई समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने पर विचार करें। अदालत के इस फैसले के बाद से पिछले साल मई में ही, मई से ही राज्य में जातीय हिंसा भड़क गई थी। तो ये एक बड़ी खबर निकल के आई है। और ये कहीं ना कहीं उसके बाद से अब झुकना पड़ा है। दस महीने तक मणिपुर जला ओवरऑल और कोई वहाँ देखने नहीं गया, लेकिन आखिरकार उस फैसले को वापस लेना ही पड़ा है। एक और अपडेट, दारुल उलूम देवबंद के खिलाफ एफआईआर का निर्देश। वेबसाइट पर आपत्तिजनक कंटेंट मामले में सहारनपुर एसएसपी को पत्र। दरअसल बच्चों के अधिकारों का संरक्षण करने के लिए काम करने वाली संस्था एनसीपीसीआर ने उत्तर प्रदेश के दारुल उलूम देवबंद के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश दे दिया। वेबसाइट पर आपत्तिजनक कंटेंट और फतवा जारी करने के मामले में एनसीपीसीआर के चेयरमैन प्रियांक कानूनगो ने सहारनपुर के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक एसएसपी को पत्र लिखा है। कानूनगो ने फ़िलहाल दारुल उलूम देवबंद पर एफआईआर का निर्देश देते हुए कहा है कि इनके फतवे में आतंकी संगठन गजवाए हिंद का ज़िक्र आपत्तिजनक है। तो सीधे तौर पर उन्होंने ये चीज़ें कही हैं और सीधे यहाँ पर जो है वो एफआईआर की बात की। फतवों को लेकर प्राथमिकी और सख्त कानूनी कार्रवाई करने का निर्देश देते हुए एन प्रमुख ने कहा है कि दारुल उलूम ने गजवा हिंद को वैध संस्था करार दिया। इस्लामिक शैक्षणिक संस्थान दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट पर कथित आपत्तिजनक कंटेंट को लेकर के उत्तर प्रदेश सरकार को कार्रवाई करने का निर्देश जारी किया। प्रियंक कानूनगो ने सहारनपुर एसएसपी को लिखे पत्र में कहा है कि देवबंद की वेबसाइट पर प्रकाशित फतवे में लिखी गई बातें राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के लिए चिंताजनक है। एक और खबर निकल के आई है, आम आदमी पार्टी कांग्रेस के बीच गठबंधन लगभग तय, चार तीन के फॉर्मूले पर बनी बात, देखें कौन सीट पर किसे उतारेंगे उम्मीदवार। आगामी लोकसभा चुनाव में दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं। आम आदमी पार्टी चार और कांग्रेस तीन सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस को लोकसभा चुनाव में गठबंधन के लिए तीन सीटों की पेशकश की और इस पर लगभग सहमति बन गई है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कांग्रेस को आम आदमी पार्टी ने चांदनी चौक सीट देने का प्रस्ताव किया है। इसके अलावा पूर्वी दिल्ली और नॉर्थ ईस्ट सीट कांग्रेस को देने का प्रस्ताव भी दिया गया है। आम आदमी पार्टी की तीन सीटों की पेशकश पर दोनों दल सहमत हो गए हैं। ऐसे में कांग्रेस तीन सीटों पर चुनाव लड़ सकती है और वहीं आम आदमी पार्टी नई दिल्ली, दक्षिणी दिल्ली, पश्चिमी दिल्ली, नॉर्थ वेस्ट दिल्ली सीट से चुनाव लड़ेगी और इसका औपचारिक ऐलान होना बाकी है, जो लगभग जल्द ही हो सकता है। अगली एक और अपडेट निकल के आई है। दोस्तों, आगरा का जामा मस्जिद मेट्रो स्टेशन हुआ मानकेश्वर मनकामेश्वर मेट्रो स्टेशन। ईदगाह स्टेशन का नाम बदलने की उठी थी मांग। दोस्तों, दरअसल आपको बता दें, उत्तर प्रदेश के आगरा में यूपीएमआरसी ने जामा मस्जिद भूमिगत स्टेशन का नामांतरण कर मनाकामेश्वरम मेट्रो स्टेशन कर दिया है। सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ के आदेश के बाद स्टेशन पर होर्डिंग्स भी लगा दिए गए। आगरा में मेट्रो स्टेशन की घोषणा के साथ स्टेशन का नाम जामा मस्जिद रख दिया गया।